दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे थ्री फेस अल्टरनेटर को फिट करने के बाद उसके कनेक्शन डायोड प्लेट में किस तरह से करेंगे, स्लिप रिंग में किस तरह से करेंगे और ऊपर करंट वाले डायोड में इसके कनेक्शन किस तरह से करेंगे। हाय फ्रेंड, कैसे आप लोग? मैं हूं आपका दोस्त मेराज और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube Channel. तो यहाँ पर हमारे पास एक 10 के बी का थ्री फेस अल्टरनेटर है, इसको हमने फिट कर लिया है। अब हम इसके कनेक्शन करेंगे। सबसे पहले हम इसके कार्बन होल्डर के कनेक्शन करेंगे। इसमें चार होल्डर होते हैं, एक न्यूट्रल का होता है जो इसमें सबसे अंदर है, न्यूट्रल या सबसे अंदर होता है या सबसे बाहर होता है, तो इसका न्यूट्रल सबसे अंदर है। तो इसमें हम तीन वायर फेज़ वाले लगा देंगे जो हमने निकाली है येलो कलर की। बाकी वीडियो आपने नहीं देखी है इसकी बाइंडिंग वाली, कनेक्शन वाली, तो उन सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। उन लिंकों पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि इसकी बाइंडिंग कैसे होती है, फील्डों के कनेक्शन कैसे होते हैं। सभी वीडियो के पार्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ पर हमने इसके तीन वायर लगा दिए हैं। इसके बाद यहाँ पर हम इसमें डायोड प्लेट लगाएंगे। तो ये तीनों वायर जो हो गए स्लिप रिंग के हो गए जो हमने अभी लगाए हैं, और ये तीन वायर नीले वाले ये ऊपर को चले गए आउटपुट के लिए, और ये तीन जो है प्लस के हो गए फील्डों के, सेकेंडरी फील्डों के, और ये माइनस वाले जो काले तार है ये भी फील्डों के हो गए माइनस वालों के। तो ये तीन और लाल और काले जो है ये फील्डों के हैं। तो इसको हम इस तरह से सबसे पहले लगाएंगे। लाल वाला वायर हमारा प्लस का है, तो हमने जो डायोड प्लेट बनाई है इसमें हम इसको प्लस वाली साइड लगा देंगे, सामने वाली साइड। तो यहाँ पर इस साइड जो है ये सभी फील्डों वाले तार लगेंगे। तो यहाँ पर हमने प्लस वाला तार लगा दिया प्लस वाली साइड। उसके बाद हमने दूसरा वायर लगा दिया है प्लस वाली साइड, और ये सेकेंडरी फील्ड का तीसरा वायर है लाल वाला, इसको भी हम प्लस में यहाँ पर लगा देंगे। तो ये तीन वायर हमने तीन सर्किट में लगा दिए हैं। थ्री फेज अल्टरनेटर के डायोड प्लेट पे तीन सर्किट होते हैं। तो ये हमने एक एक वायर प्लस में लगा दिया है तीनों सर्किट में, ठीक है। इसके बाद हम इसको सीरीज से चेक करेंगे या मल्टीमीटर से चेक करेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सभी प्लस में लगे हैं। इसके बाद हम माइनस वाले वायर को मल्टीमीटर से ये सीरीज से चेक करके लगाएंगे। जो वायर जिस भी लीड से बोलेगा उसी सर्किट में इस वायर को हम लगाएंगे। तो ये हमारे सीरीज की लीड है, इससे हम चेक करेंगे। एक सिरा हमने लाल वाली तार पे लगा दिया जो हमने डायोड प्लेट पे लगाई है, और दूसरा यहाँ पर ब्लैक वाली में लगाएंगे। जो भी लीड यहाँ पर बोलेगी जिस लीड से, उस लीड को हम उसी सर्किट में जोड़ देंगे। जैसे ये, जैसे यहाँ पर ये दोनों लीडें नहीं बोल रही हैं, उसके बाद ये तीसरी लीड इस वाली लीड से बोल रही है, ये वाली। तो ये लीड इस वाली लीड से बोल रही है, तो इस लीड को हम इसके बगल में माइनस वाले पॉइंट पर लगाएंगे इस तरह से। तो एक लीड हमने लगा ली। इसके बाद हम दूसरी लीड को चेक करेंगे। एक सिरा हमने प्लस पे लगाया और ये दूसरा माइनस पे लगाएंगे। जो भी सिरा बोलेगा उसको हम उसके साथ वाली लीड में लगा देंगे। तो ये वाला सिरा हमारा बोल रहा था, इसको हम डायोड प्लेट में जिस साइड माइनस है वहाँ पर लगा देंगे उसी सर्किट में, ठीक है। तो एक लीड हमारी बची है, तो ये लीड भी हमारी इससे बोलेगी ज़रूर, क्योंकि एक ही लीड बची है। तो ये हमारी लीड, तो ये हमारी लीड कोने वाली लाल वाली लीड से बोल रही है, तो इसको हम इसके बगल में माइनस वाले पॉइंट पर लगा देंगे इस तरह से।
तो यहाँ पर ये हमारे छः तार लग चुके हैं, तीन प्लस हैं फील्डों के, तीन माइनस हैं फील्डों के, सेकेंडरी फील्डों के ये वायर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस तरह से सर्किट बना हुआ होगा, तो इस साइड ये फील्डों के तार यहाँ पर लगेंगे और दूसरी साइड जो लंबा ब्रैकेट बना रखा है हमने, उस साइड हमारे तीन जो है आउटपुट के लगेंगे और तीन जो है हमारे आर्मेचर के लगेंगे। तो पहले हम इन पेचों को लूज़ कर लेंगे, एक पेच छोड़ के हम इसको लूज़ करेंगे, एक छोटे वाले ब्रैकेट का स्क्रू लूज़ करेंगे और एक बड़े वाले ब्रैकेट का स्क्रू लूज़ करेंगे, यानी एक स्क्रू छोड़कर हम इन वायर को लगाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर येलो वाले वायर लगा देते हैं जो हमारे कार्बन होल्डर पे गए हैं, स्लिप रिंग पे गए हैं। चाहे तो हम इसमें पीले वाला भी लगा सकते हैं लंबे ब्रैकेट में, और चाहे तो हम नीले वाला भी लगा सकते हैं लंबे ब्रैकेट में, इससे कोई दिक्कत नहीं होती। दिक्कत जो होगी हमारे प्लस माइनस में ही होगी। तो हमने यहाँ पर एक नीला वाला वायर लगा दिया है छोटे वाले ब्रैकेट में, ठीक है। इसके बाद हमने एक दूसरा ब्लू वायर लिया है, इसको हम दूसरे सर्किट में लगा देंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर नीले वाला तीसरा वायर लिया और इसको हम तीसरे ब्रैकेट में लगा देंगे। तो यहाँ पर हमारे तीन वायर लग चुके हैं आउटपुट वाले, ये अंदर वाले ब्रैकेट में। चाहे तो इसको आप बाहर वाले ब्रैकेट में भी लगा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। उसके बाद हम यहाँ पर येलो वाले वायर लगाएंगे लंबे वाले ब्रैकेट में। लंबे वाले ब्रैकेट के चाहे तो इस सिरे पे लगा सकते हैं, इधर वाले पे, चाहे तो आप घुमाकर उस वाले सिरे पर भी लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये शॉर्ट होकर एक ही है। इस साइड से लेकर जो हम अभी टाइट कर रहे हैं, इस साइड से लेकर और कोने वाली साइड तक ये ब्रैकेट एक ही है, क्योंकि ये शॉर्ट हो रहा है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर ये दूसरा वायर लगाएंगे येलो वाला, ठीक है। यहाँ पर सभी पेज अच्छे से टाइट कर देंगे। अगर पेज टाइट करते समय स्क्रू स्लिप हो जाए तो आप उसको कनेक्टर को चेंज कर दीजिए या जो भी सही हो वो कर दीजिए, ठीक है। इसमें लूजिंग नहीं होनी चाहिए। इसके बाद हम यहाँ पर तीसरा येलो वाला वायर लगा देंगे तीसरे ब्रैकेट में। तो यहाँ पर हमारे सारे के सारे बारह तार इसमें लग चुके हैं। इसको अच्छे से चेक कर लेंगे, कोई तार लूज तो नहीं है, ठीक है। और इसको हम बंद कर देंगे। अगर आपका जनरेटर करंट दे और लोड डालते ही वोल्टेज गायब हो जाए तो इसमें हमारी जो प्लस माइनस वाली वायर है, यानी ब्लैक और रेड वाली, उसको एक्सचेंज कर देंगे, इधर की उधर, उधर की इधर। लेकिन सर्किट चेंज नहीं होना चाहिए। जिस सर्किट से खोलेंगे उसी सर्किट की तार इधर से उधर चेंज करेंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पर इसके ऊपर वाले डायोड प्लेट के कनेक्शन करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ऊपर करंट वाले डायोड प्लेट के कनेक्शन करने से पहले यहाँ पर हमने जो वायर निकाले हैं नीले वाले, उनको हम तीन खूंटी में इस तरह से फिट कर लेंगे और जो दो प्राइमरी वाइंडिंग के वायर हैं लाल और काला, उसको हम लगा लेंगे इस तरह से। तो सबसे पहले हम एक डायोड लेंगे, चार एम्पियर का हमने यहाँ पर डायोड लिया है। इसका जो हमारा प्लस वाला सिरा है डायोड का, उसको हम इस तरह से रखेंगे प्लस वाली साइड। डायोड के ऊपर एक निशान होता है वाइट कलर का, उसको हमने रखा है। प्राइमरी फील्ड का जो तार आ रहा है पतला वाला, उसको हमने प्राइमरी फील्ड की तरफ यहाँ पर फर्स्ट सबसे पहले रख दिया इस तरह से, और इसको हम घुमाएंगे इस तरह से, डायोड को मोड़ेंगे। जो हम बोल्ट टाइट करेंगे तो उसको हम जब टाइट करते समय ये बोल्ट डायोड का जो है सिरा वो उल्टा ना हो। बहुत सारे डायोड लोग क्या करते हैं, डायोड प्लेट लगाते समय वो एक ही साइड को दोनों मोड़ देते हैं, लेकिन एक हम इधर को मोड़ेंगे और एक इधर को। उसके बाद हमने दूसरा डायोड लिया, उसको भी हमने लाल वाली लीड की तरफ उसका प्लस पॉइंट कर दिया। उसके बाद हम इस तरह से इसको मोड़ेंगे तो यहाँ पर हमारे दो डायोड यहाँ पर लग चुके हैं। दोनों डायोड के प्लस वाले पॉइंट हमारे रेड वाली वायर के तरफ है, ठीक है। उसके बाद हम तीसरा डायोड लेंगे, उसका माइनस वाला पॉइंट हम ब्लैक वाली वायर के तरफ रखेंगे इस तरह से। जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग की जो वायर है माइनस वाली काली, उसकी तरफ हम डायोड का माइनस वाला सिरा रखेंगे इस तरह से और इसको हम लपेट देंगे, ठीक है। और उसके बाद हम चौथा डायोड लेंगे, उसको भी हम इसी तरह से पकड़ेंगे। डायोड का माइनस वाला पॉइंट हम प्राइमरी फील्ड के काले वाले तार की तरफ इसको रखेंगे और प्लस वाला सिरा हम सामने कर देंगे इस तरह से। ये हम डायोड लगा देंगे, यानी दो डायोड के प्लस वाले सिरे हम लाल वाली लीड की तरफ रखेंगे और उनको टाइट करेंगे, और दो डायोड के सिरे हम काली वाली लीड की तरफ रखेंगे और उनको फिक्स कर देंगे। तो इस तरह से हमारे लाल वाली लीड की तरफ दो डायोड के सिरे हैं और काली वाली लीड की तरफ दो माइनस के सिरे हैं, और दो हमारी जो मेन वाली लीड है नीली वाली और एक न्यूट्रल, उन पर हमारा डायोड का एक माइनस वाला सिरा आएगा और एक प्लस वाला सिरा आएगा। दूसरी साइड भी हमारे डायोड का माइनस वाला सिरा आएगा और एक प्लस वाला सिरा आएगा। इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारा माइनस वाला वायर है यहाँ से हम न्यूट्रल ले लेंगे और बाकी जो तीन वायर हैं नीले कलर के यहाँ से हम तीन फेस ले लेंगे। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर बता दूं कि इस अल्टरनेटर में कुछ भी कमी नहीं थी, फिर भी ये करंट नहीं दे रहा था। मैंने इसका सब कुछ चेक किया, यानी इसके डायोड भी ठीक थे लोड वाले, इसके करंट वाले डायोड भी ठीक थे, लोड वाले डायोड भी ठीक थे, इसकी फील्डें भी ठीक थी, इसका आर्मेचर भी ठीक था, यानी इसमें सब कुछ ठीक था, फिर भी ये करंट नहीं दे रहा था। तो मैंने इसमें क्या किया है, मैंने इसमें कुछ भी नहीं किया। मैंने इसको खोला, इसके सारे जॉइंट खोले, इसकी सारी फील्डें खोली, इसकी दोबारा से टेपिंग की, इसके सारे डायोड खोले, मतलब इसके सारे जितने भी जोड़ थे वो सारे खोले और इसको मैंने दोबारा से फिट किया। तो उसके बाद यहाँ पर हम इसको फिट करेंगे और ये एक बार में करंट देगा। मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये एक बार में अब करंट देगा। एक्चुअली होता क्या है कि कभी-कभी बारिश के कारण या किसी और कारण जॉइंट जो होते हैं इसके, उनमें मॉइस्चर आ जाता है, हरा हरा जैसा उसमें हो जाता है जॉइंटों पर, और वो जॉइंट सही से नहीं लग पाते हैं, तो उस कारण ये करंट नहीं देता है। तो मैंने इसमें सभी जॉइंटों को खोला और उन सभी जॉइंटों को दोबारा से लगाया, तो इस तरह से ये हमारा अल्टरनेटर ठीक हो चुका है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।